बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बासित महमूद के बावर्ची खाना में खुशामदीद। दोस्तों, आज मैंने बनाए hyderabadi dahi baray या tarkay walay dahi baray। बहुत आसान और बहुत मज़ेदार रेसिपी है फ्रेंड। मैंने कैसे बनाया है मैं आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो आए हम इसकी रेसिपी देखते हैं। मेरे पास एक पाव बेसन है, ठीक है। इसके अंदर मैंने एक दरमियाने साइज़ का प्याज उसको कद्दूकश करके उसका रस निचोड़ लिया था और ये हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। इसके साथ साथ एक चम्मच नमक, एक चम्मच ज़ीरा सफ़ेद वाला, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डालेंगे इसके अंदर और तकरीबन 120 ml से 150 ml के करीब पानी हम यूज़ करेंगे, जितना हमें चाहिए होगा गाढ़ा बैटर बनाने के लिए। बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होगा, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होगा, ऐसा हो कि स्मूथ हो और रनी हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये देखें, ऐसा बैटर हमें चाहिए। हम इसे आधे घंटे के लिए रेस्ट दे देते हैं। तो जब तक हम इसको रेस्ट दे रहे हैं तब तक हम इसका dahi bade का मसाला रेडी कर लेते हैं, होममेड मसाला।
Dahi bara masala के लिए हम आधा cup भुने हुए धनिया का बीज लेंगे, आधा cup भुना हुआ ज़ीरा लेंगे, एक cup हम लाल मिर्च लेंगे, भुनी हुई कोई सी भी आप ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एक tbsp इसमें काला ज़ीरा डालेंगे, एक tbsp भुनी हुई काली मिर्च डालेंगे, एक tsp हम लौंग डालेंगे भुने हुए, बल्कि आधा टीस्पून थे, दो मेरे पास बड़ी वाली इलायची हैं ये डालेंगे, चार tbsp aamchur पाउडर डालेंगे। इसके अलावा ढाई tbsp काला नमक डालेंगे, जो पिंक सॉल्ट होता है, नमक, पहाड़ी नमक, और एक tbsp भुनी हुई सौंफ डालेंगे, एक tsp हम सफ़ेद नमक डालेंगे, रेगुलर table salt. इसको ग्राइंड कर लेंगे। हमारा मज़ेदार सा dahi bara masala रेडी है।
जी दोस्तों, इसको आधा घंटा हो गया था। इसके अंदर अब हम क्वार्टर चम्मच या एक चुटकी के बराबर बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग सोडा नहीं, बेकिंग पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे बड़ास जो हैं वो हल्के से अंदर से सॉफ्ट और थोड़े से फ्लफ़ी और थोड़े से मोटे बने। तो फ्रेंड, अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। एक पैन के अंदर मैंने ऑयल मीडियम आग के ऊपर रखा हुआ था, ज़्यादा गर्म ना हो क्योंकि ये ऊपर से फिर जल जाते हैं, अंदर से ये कच्चे रह जाते हैं। तो तकरीबन छः से आठ मिनट लगेंगे। इन्हें हम दरमियानी आग के ऊपर फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड, मैंने इसके अंदर ग्यारह दस डाल दिए, ग्यारह। दो मिनट सब्र करते हैं, अभी इन्हें पलट लेंगे। तो ओवरऑल हम इसको आठ मिनट पकाएंगे, हिलाते हिलाते पकाएंगे, पलटते पलटते पकाएंगे ताकि इनके ऊपर अच्छा सा ब्राउन कलर ना आ जाए, अंदर तक कुक नहीं हो जाए। तो यूनिफॉर्म कलर इन पे होना चाहिए। ये हो गए हैं रेडी। तो अब हम इन्हें निकाल लेते हैं एक एक करके। कलर आप देखें कितना ज़बरदस्त है माशाल्लाह से। फ्रेंड्स, मेरे पास एक बाउल है, इसके अंदर दो tbsp के बराबर मैं दही शामिल करूँगा, थोड़ा सा नमक शामिल करूँगा। इसे हम अच्छे तरीके से फेंट लेंगे और इसके अंदर अब हम पानी शामिल करेंगे। तकरीबन एक गिलास पानी इसके अंदर शामिल करेंगे। ऐसा इसलिए करेंगे ताकि हमारे dahi bade के अंदर जो पानी जाए उसके अंदर हल्का सा दही का फ्लेवर आए और वो सॉफ्ट और अंदर से भी नमकीन हो। तो इसमें मैंने एक गिलास पानी शामिल कर दिया है और इसे दोबारा हम मिक्स कर लेंगे। और जो हमने dahi bara रेडी किए हैं फ्राई करके, उनको हम बीस से पच्चीस मिनट के लिए इसके अंदर भिगो देंगे ताकि हमारे dahi bade अच्छे तरीके से अंदर तक भीग जाएं और नरम हो जाएं, ताकि जब हम खाएं तो आराम से हम उसको खा सकें, हमें चबाने में मुश्किल नहीं हो।
जी दोस्तों, 20 मिनट हो गए थे तो इन्हें हम आराम से नरम हाथों से निचोड़ लेंगे ताकि ये टूटे नहीं, ठीक है, इनकी शेप ख़राब नहीं हो। अच्छे तरीके से जितना पानी निकल सकता है उतना हम निचोड़ लेंगे सारे दही बड़ों का। और फ्रेंड्स, ये जो मेरे पास दही वाला पानी है इसमें से थोड़ा सा पानी मैं बचा लूँगा, बाकी फेंक दूँगा, आधा बचा लूँगा, आधा फेंक दूँगा। और इसके अंदर अब हम एक पाव दही शामिल करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त हो जाता है, हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हमारे दही बड़ों का जो फ्लेवर होता है रस वाला, वो भी इसमें शामिल हो जाता है। तो इसके अंदर अब हम जो हमने चाट मसाला बनाया था ये वाला, ये हम एक टीस्पून के बराबर चाट मसाला हम इसमें डाल देंगे और इसको हम फिर मिक्स कर लेंगे। एक टीस्पून काफ़ी, क्योंकि ये तेज़ है, एक पाव के अंदर एक टीस्पून इनफ होता है। इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमारा दही जो है वो मिक्स हो चुका हुआ है, तो अब हम असेंबलिंग कर लेते हैं। एक बाउल ले लेंगे, थोड़ा सा फ्लैट साथ खुले मुंह वाला। उसके अंदर अब हमने जो बड़ा बनाए थे वो इसके अंदर हम रख देंगे, सजा देंगे। और जो दही हमने रेडी किया था वो उसके ऊपर अच्छे तरीके से फैला देंगे ताकि सारे बड़े इसमें डूब जाएं। जो नहीं डूब रहे होंगे उनको हम स्पैचुला की मदद से डुबो लेंगे, ठीक है। और इन्हें हम रख देते हैं साइड पे और हम इनका तड़का रेडी कर लेते हैं फाइनल प्रेजेंटेशन वाला। दो टेबलस्पून के बराबर मैंने oil लिया है, इसमें थोड़ा सा half tsp मैंने ज़ीरा डाला है, इसे कड़कड़ा लेंगे, एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे उसको ताकि ये भुन जाए, रोस्ट हो जाए, ठीक है। इसके अंदर हम कड़ी पत्ते डालेंगे, तकरीबन आधा cup है मेरे पास, आधी गड्डी है। इसको हम अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे, एक मिनट ही फ्राई करेंगे ताकि ये जले नहीं, ठीक है। इनकी खुशबू माशाल्लाह से आउटस्टैंडिंग होती है, आपको पता है। तो हमारा तड़का रेडी हो गया है, इसे अब हम अपने दही बड़ों के ऊपर डाल देंगे और इसको अच्छे तरीके से हम फैला लेंगे ताकि इवनली ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाए हमारे जो लीव्स हैं। उसके साथ साथ जो मैंने चाट मसाला बनाया है दही बड़ों का, वो इसके ऊपर छिड़क देंगे। आउटस्टैंडिंग से हमारे dahi bara, hyderabadi dahi bara, tarkay walay dahi baray ready हैं। होप्स आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। इजाज़त दे दीजिए, अल्लाह हाफिज़।